हलो दोस्तों स्वागत है मैं टूचनल में आज हम आपके लिए फिर से नएक वीबसाइट लेका है जहाँ से फ्री में कोर्स कर सकते हैं पहला सर्टिफिकेट भी प्राथ कर सकते हैं और यह वेगसाइट यूसे की वेगसाइट है जो फार्मा पोर्टल पर काम करती है आप इस लिए और यहां इसे आप अलग-अलग आने के बाद आपके सामने जो पेज होगा उचहाइसा decision होगा देख सकते हैं और यहां से आप अलग-अलग कूर्स कर सकते हैं तो आप यहां पर मेनु पर आजाएगा मेनु पर आने के बाद आप यहां पर ट्रेनिंग and continuing education पर आईएगा आप इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ है सा एंटरफेस आएगा और थोड़ा सा स्क्रोल डाउन करिएगा यहाँ एक आपसन मिलेगा CDE Arial Learn आप इस पर क्लिक करिएगा यहाँ देख सकते हैं CDE Arial Learn और इसको यहाँ से पनों ठैंक्स कर दिजिए Training and Education आप इसके बारे में यहाँ से Knowledge दे सकते हैं और यहाँ पर Education Series में आईएगा और यहाँ एक आपसन मिलेगा General Courses पर क्लिक करिएगा General Courses पर आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं CDE Arial World आप इस पर क्लिक करिएगा अब यहाँ देख सकते हैं US Foods and Drugs के बारे बता गया जो एड्मिस्ट्रेक्टर का है थोड़ा से स्कूल डाउन करिएगा और यहाँ देखिए एक आपसन मिलेगा FDA Human Drug Review and Approval Basics और यहाँ पर डिस्क्लेमर आइकन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं इसके बारे में तो यह डिस्क्लेमर आपसन है तो डिस्क्लेमर में नहीं जाना है आप लेकिन उसके वारे जानले ले सकते हैं और यहाँ पर आप इस वाले आपसन पर क्लिक करिएगा आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा और यहां एक आपसन मिलेगा introduction to FDA यानि इस FDA का introduction चाहिए इसपर आपके लिक करिएगा और यहां पर begin पर क्लिक करिएगा अब आपके सामने एक course स्टार्ट हो गया है और इसके पहले है आप यहां देख सकते हैं यह course जो है multiple अलग-अलग course थे तो यहां फर यह देख सकते हैं course जो outline है यह सारे अलग-अलग course का outline है और यहां से आपको इसी पर क्लिक करना है और इसके बारे हम थोड़ा सब नालेज ले सकते हैं देख सकते हैं lesson 1234 है चले हम इस वाले लाइन पर आ जाते हैं FD human drug review पर है यहां पर देख सकते हैं हमारा course इस्टार्ट है आप यहां से लर्निंग अब्जेक्ट्ट से क्लिक करेंगे और यहां से हम नेक्स्ट करेंगे यहां से भी नेक्स्ट कर सकते हैं यहां से भी हम नेक्स्ट कर सकते हैं नेक्स्ट करेंगे और यहां से हम step by step knowledge लेंगे अब यहां से इंट्रोडक्शन नहीं से देखेंगे फिर इंट्रोडक्शन देखने के बार फिर नेस्ट करेंगे FDA, drug, review and approval, basics के बार हम knowledge लेंगे जो भी होगा इसके बार हम पढ़ते जाएंगे और यहां से हम nest करते चले जाएंगे फिर हम nest यहां से भी डाइट कर सकते हैं फिर हम nest करेंगे फिर FDA, regularity, authority के बार हम knowledge लेंगे फिर nest करेंगे फिर यहां FDA, human, drugs and review and approval basic का ही module है फिर यहां next करेंगे लेख सकते हैं सारे step by step आपको complete करने होंगे next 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 करेंगे सब कम्पिलिटली देखना होगा अब यहां से आप knowledge चेक पर आईएगा आप ने जो जो अभी पीछे के lesson में आपने पड़ा है यार देखें हैं उनके बारे में उनके उनसे संबंदी त्याहसा question में पूछे जाएंगे हम चले इस question को complete कर लेते हैं त्याहसा हम complete कर चुके हैं और यहां से हम continue करेंगे करेंगे और फिर next हम करेंगे और फिर से next करेंगे सारे आपको यहां से डिस्पेले करेंगे जैसे हम यहां पर नाम सो कराना चाहते हैं डिजिटल संतोस और यहां पर हम सेफ कर देंगे हम जैसे हम सेफ कर देते हैं यह सेफ हो जाएगा और यहां पर आप से ने का जाएगा download the certificate as the PDF for Mr.Digital संतोस आप इस पर जैसे क्लिक करेंगे आपको certificate डाउनलोड हो जाएगा तो देख सकते हैं Mr.Digital संतोस नाम से certificate हमारा इस्व हो गया है और इंट्रेडक्शन टू एफ दी हुमन ड्रक्स रिब्यू और एप्रिवल बैसिस पर है और यहां देख सकते हैं जोन तीन दोजार बेस्क पर हैं तिस तरह पर यह certificate प्रात कर सकते हैं थैंक्स पर वाश्किंट इस वीडियो